C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छः की संस्कृत की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Ruchira भाग एक।
षष्ठवर्गाय संस्कृतपाठ्यपुस्तकम्। Ruchira प्रथमो भागः। पञ्चमः पाठः Vrikshah. पृष्ठ संख्या तीस से पृष्ठ संख्या चौंतीस तक। वने वने निवसन्तो Vrikshah. वनं वनं रचयन्ति Vrikshah. शाखा दोलासीना विहगाः। तैः किमपि कूजन्ति Vrikshah. पिबन्ति पवनं जलं सन्ततं। साधुजना इव सर्वे Vrikshah. स्पृशन्ति पादैः पातालं च नभः शिरस्सु वहन्ति Vrikshah. पयोदर्पणे स्वप्रतिबिम्बं कौतुकेन पश्यन्ति Vrikshah. प्रसार्य स्वच्छाया संस्तरणं कुर्वन्ति सत्कारं Vrikshah. यह कविता डॉक्टर हर्षदेव माधव की लिखी हुई है। शब्दार्थाः। प्रथम स्तंभ में संस्कृत शब्द, द्वितीय स्तंभ में संस्कृत शब्दों का हिंदी अनुवाद और तृतीय स्तंभ में इंग्लिश में उन्हीं संस्कृत शब्दों का अनुवाद है। वने वने, प्रत्येक वन में, इन ईच फॉरेस्ट। निवसन्तः, रहते हुए या रहने वाले, लिविंग। रचयन्ति, रचते हैं, बनाते हैं, मेक। शाखा, डालियाँ या टहनियाँ, ब्रांचेस। दोला, झूला, स्विंग। आसीनाः, बैठे हुए, सिटिंग। विहगाः, पक्षीगण, बर्ड्स।
किमपि, कुछ भी, एनीथिंग या समथिंग। कूजन्ति, कूकते हैं, कूकती हैं, चर्प। संततम, निरंतर या लगातार, ऑलवेज। साधुजनाः, तपस्वी लोग, सेजेस। इव, की तरह, लाइक। पिबन्ति, पीते हैं, ड्रिंक। स्पृशन्ति, स्पर्श करते हैं, टच। नभः, आकाश को, द स्काई. शिरस्सु, सिर पर, ऑन हेड। वहन्ति, ढोते हैं, कैरी। पयोदर्पणे, जलरूपी दर्पण या आईने में, इन मिरर लाइक वाटर। स्वप्रतिबिंबम, अपने प्रतिबिंब को, वंस ओन इमेज। पश्यन्ति, देखते हैं, सी, लुक एट। कौतुकेन, आश्चर्य, विथ वंडर। प्रसार्य, फैलाकर, एक्सपेंडिंग। स्वच्छाया संस्तरणम, स्व योग छाया योग संस्तरणम, अपनी छाया रूपी बिस्तरे को, ओन शेडोज बेड। सत्कारम, आदर, रिस्पेक्ट। अभ्यासः। प्रथमः अभ्यासः। वचनानुसारं रिक्तस्थानानि पूरयत। एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनं। यथा वनं वने वनानि।
आगे के दो शब्दों में आपको एक वचन, द्विवचन और बहुवचन बताना है, जिनके एक एक शब्द संकेत रूप में प्राप्त होंगे। रिक्तस्थानम एक वचने, द्विवचने जले, बहुवचने रिक्तस्थानम, एकवचने बिंबम, द्विवचने रिक्तस्थानम, बहुवचने रिक्तस्थानम। अन्य उदाहरण, यथा वृक्षम वृक्षौ वृक्षान। इसी तरह वचन के अनुसार आगे के दो शब्दों के वचन बताने हैं, जिनमें एक एक वचन संकेत रूप में विद्यमान होगा। एक वचनम रिक्तस्थानम, द्विवचनम रिक्तस्थानम, बहुवचनम पवनान। एकवचनम रिक्तस्थानम, द्विवचनम जनौ, बहुवचनम रिक्तस्थानम। द्वितीयः अभ्यासः। कोष्ठकेषु प्रदत्त शब्देषु उपयुक्त विभक्तिं योजयित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत। यथा अहं रोटिकां खादामि। कोष्ठक में रोटिका शब्द है, जिसका कि विभक्ति प्रयोग रोटिकाम यहाँ किया गया है। इसी प्रकार आगे के पाँच वाक्यों में कोष्ठक में दिए गए शब्दों में विभक्ति प्रयोग करते हुए शुद्ध वाक्य का निर्माण करना है। उन निर्मित शब्द को, विभक्ति युक्त शब्द को रिक्त स्थान की जगह पे बताना है। क, त्वं रिक्तस्थानं पिबसि, कोष्ठक में जल। ख, छात्रः रिक्तस्थानं पश्यति, कोष्ठक में दूरदर्शन। ग, Vrikshah रिक्तस्थानं पिबन्ति, कोष्ठक में पवन। घ, ताः रिक्तस्थानं लिखन्ति, कोष्ठक में कथा। ङ, आवाम रिक्तस्थानं गच्छावः, कोष्ठक में जंतुशाला।
तृतीयः अभ्यासः। अधोलिखितेषु वाक्येषु कर्तृपदानि चिनुत। क। वृक्षाः नभः शिरस्सु वहन्ति। ख। विहगाः वृक्षेषु कूजन्ति। ग। पयोदर्पणे वृक्षाः स्वप्रतिबिम्बं पश्यन्ति। घ। कृषकः अन्नानि उत्पादयति। ङ। सरोवरे मत्स्याः सन्ति। चतुर्थः अभ्यासः। प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखत। क। वृक्षाः कैः पातालं स्पृशन्ति। ख। वृक्षाः किं रचयन्ति? ग। विहगाः कुत्र आसीनाः? घ। कौतुकेन वृक्षाः किं पश्यन्ति? पञ्चमः अभ्यासः। समुचितैः पदैः रिक्तस्थानानि पूरयत। यहाँ विभक्ति के अनुसार एकवचन, द्विवचन और बहुवचन को बताना है। जैसे प्रथमा विभक्ति में गजः, गजौ, गजाः। इसी प्रकार आगे के शब्दों को बताना है। अश्वः रिक्तस्थानम रिक्तस्थानम। द्वितीया सूर्यम सूर्यौ सूर्यान्। रिक्तस्थानम रिक्तस्थानम चंद्रान्। तृतीया विभक्ति विडालेन विडालाभ्याम विडालैः। रिक्तस्थानम मंडूकाभ्याम रिक्तस्थानम। चतुर्थी सर्पाय। रिक्तस्थानम सर्पे। रिक्तस्थानम वानराभ्याम रिक्तस्थानम। पंचमी विभक्ति मोदकात् रिक्तस्थानम रिक्तस्थानम। रिक्तस्थानम रिक्तस्थानम वृक्षेभ्यः। षष्ठी जनस्य जनयोः जनानां। रिक्तस्थानम रिक्तस्थानम शुकानां। सप्तमी शिक्षके रिक्तस्थानम शिक्षकेषु। रिक्तस्थानम मयूरयोः रिक्तस्थानम।
संबोधनम बालक, बालकौ, बालकाः। नर्तक, रिक्तस्थानं रिक्तस्थानं। षष्ठः अभ्यासः। भिन्न प्रकृतिकं पदं चिनुत। क, गंगा, लता, यमुना, नर्मदा। ख, उद्यानं, कुसुमं, फलं, चित्रं। ग, लेखनी, तूलिका, चटका, पाठशाला। घ, आम्रं, कदलीफलं, मोदकं, नारङ्गम्।
Ruchira भाग एक। अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.